बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि यार तुम हिंदी में क्यों लिखते हो? अब इस बात का मैं क्या जवाब तू मुझे कभी समझी नहीं आता? अपने घर पर रोज राद जब फोन पर बात करता हूँ तो मैं हिंदी में बात करता हूँ और कभी जब बहुत गुसा आता है तो पहली गाली भी हिंदी में निकलती है हिंदी मुझे मम्मी ने प्यार से पुछकार कर गोद में सिखाई थी इसलिए शायद हिंदी में कुछ भी लिखता हूँ तो लगता है कि दिल से लिख रहा हूँ पहली बार प्यार में जो कविता लिखी थी वो भी हिंदी में लिखी थी प्यार में पढ़कर जिस भाषा में हम अपनी पहली कवता लिखते हैं वही हमारी असली भाषा होती है बाकी सब बस शो आफ है नहीं, इंगलिश से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इंगलिश आनी ही चाहिए बस मुझे एक बात थोड़ा इरिटेट करती है जब मैं अपने आसपास उन लोगों को देखता हूँ जिनको अपनी हिंदी बोलने में शरम आती है मैं अकसर लोगों से पूछता हूँ कि आपने अपनी भाषा में जो भी आपकी भाषा हो मराठी, तमिल, तेल्गू या फिर हिंदी उसमें आखरी किताब कप पड़ी थी पदा चलता है कि स्कूल में आखरी बार किताब पड़ी थी अपनी भाषा की जब आप बोलते हो न I love my India, भारत माता की जै कभी सोचा है आपने कि आपके देश में आपकी भाषा भी आती है भाषा हमारी है तो खयाल भी हमें ही रखना पड़ेगा न नहीं मैं हिंदी में लिखकर कोई महान काम नहीं कर रहा बस मेरा ढर यह है कि अब से दो जनरेशन बाद बच्चों को हिंदी हिंदी की ग्लास में पड़ाई जाए हिस्ट्री की ग्लास में नहीं